एक्टर और सिंगर दिलजीत दोसांझ, जी हाँ दोस्तों, सौदा खरा खरा ये गाना तो आपने ज़रूर सुना होगा। आज हम गाने की बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं दिलजीत और एक्ट्रेस kangana ranaut के बीच में हुए जुबानी जंग के बारे में। दिलजीत से बोली kangana ranaut, जी हाँ दोस्तों, उछल मत, तेरे जैसों की चमची नहीं हूँ। और उसके बाद सिंगर ने भी दिया उसे करारा जवाब। जी हाँ दोस्तों, क्या है ये पूरा मामला, बने रहिए हमारे साथ, आज हम करने वाले हैं इसका पूरा विश्लेषण। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Prabhat Jagran के इस नए संस्करण में, जिसमें हम बात करने वाले हैं एक्टर और सिंगर दिलजीत दोसांझ के बारे में, साथ ही साथ actress kangana ranaut. Actress kangana ranaut सुर्खियों में हमेशा बनी हुई रहती हैं अपने विवादित बयानों की वजह से। इसी बीच एक बार फिर से इन दोनों के बीच में मामला गर्म होता हुआ दिख रहा है और ये मामला काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गया है। तो क्या है पूरा मामला, हम आज बताएंगे आपको। लेकिन आगे बढ़ने से पहले करूंगा दोस्तों आप लोगों से एक अपील, जो पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ कंटेंट अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर इसको शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, जिससे आपको इस तरह की लेटेस्ट खबरें मिल पाएंगी सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ Prabhat Jagran पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना संस्करण। दोस्तों बता दूं कि एक्ट्रेस kangana ranaut अपने भड़काऊ भाषण और धड़ल्ले से अपनी बातों को रखने के लिए जानी जाती हैं। वह बहुत बेबाक तरीके से अपनी बातों को रखती हैं। अब इसी के बाद उनका मामला अब दिलजीत दोसांझ के साथ में जुड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को मालूम होगा कि दिल्ली में अभी किसानों का विरोध प्रदर्शन चल रहा है सरकार के साथ में, और इसी बीच में kangana ranaut एक एक से बढ़कर एक ट्वीट कर रही हैं और इसी ट्वीट के बदौलत इन दोनों के बीच में हुई है जुबानी जंग। तो क्या है वो हम सारा कुछ बताएंगे दोस्तों आपको। दोस्तों एक्ट्रेस kangana ranaut ने हाल ही में एक ट्वीट किया था शाहीन बाग की दादी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने एक ट्वीट करके बताया था कि ये दादी शाहीन बाग के विरोध प्रदर्शन में, धरना प्रदर्शन में शामिल थी। बाद में उन्होंने अपने इस ट्वीट को डिलीट कर दिया था, ये बताते हुए कि वहाँ पर सौ सौ रुपये लेकर सभी कोई धरना प्रदर्शन करने के लिए आ रहे हैं। तो यह मामला को अब दिलजीत दोसांझ ने हाथों हाथ पकड़ा और उन्होंने इसके पुराने ट्वीट को उठाकर उनके ऊपर में किया है पलटवार, और पलटवार करते हुए उनके इसी वीडियो को, उनके इन्हीं पोस्ट को रीट्वीट करते हुए उन्होंने एक वीडियो शेयर किया और उन्होंने बताया कि ये रहा आपका सबूत।
महिंदर कौर नाम की बूढ़ी दादी का वीडियो शेयर करते हुए दिलजीत दोसांझ ने लिखा दोस्तों कि बंदे को इतना भी अंधा नहीं होना चाहिए और कुछ भी बोलने से पहले उन्हें ज़रूर ये देख लेना चाहिए। तो ये रहा सबूत, उन्होंने अपना वीडियो उनके साथ में शेयर किया है। दिलजीत के इस इस ट्वीट के बाद में कंगना को रहा नहीं गया और उन्होंने तुरंत पलटवार करने में जरा सा भी देरी नहीं की और ट्वीट करते हुए उन्होंने बताया दिलजीत को कि तुम तो करण जौहर के पालतू हो। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ उन्होंने यह भी लिखा, अरे वो करण जौहर के पालतू जो शाहीन बाग में नागरिकता कानून के समय विरोध कर रही थी, वो बिल्किस बानो दादी जी थी, वही बाद में किसानों के साथ में भी धरना देती हुई दिख गई थी। महेंद्र कौर जी को तो मैं जानती भी नहीं हूँ, ये ड्रामा क्या चला के रखा है तुमने। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरीके से कंगना ने अपने दिलजीत दोसांझ के जो ट्वीट की थी उसके बदले में उन्होंने इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करते हुए उनके ऊपर में रीट्वीट किया। तो जैसे ही कंगना का ये ट्वीट आया, दिलजीत भी रुके नहीं और उन्होंने उन्होंने भी तुरंत किया उनके ऊपर में पलटवार। और पलटवार करते हुए उन्होंने यह बात कही कि क्या तुमने भी बहुत सारे फिल, फिल्मों में काम किया है, तो क्या तुम जिन लोगों के साथ में फिल्मों में काम किया है क्या वो सभी के सभी पालतू हैं? तो इस तरीके से जुबानी जंग तेज हो गई है, आरोप प्रत्यारोप बढ़ता जा रहा है। उसके आगे उन्होंने फिर लिखा कि झूठ बोलना और फिर लोगों को भड़काना, उनकी भावनाओं के साथ में खेलना, ये सब तो आप अच्छे से जानती हैं कंगना जी। जी हाँ, दिलजीत का ये पलटवार कंगना को बिल्कुल रास नहीं आया और उनका गुस्सा मानो सातवें आसमान पर चला गया हो। कंगना ने दिलजीत को चमचा तक बता डाला। जी हाँ दोस्तों, और उन्होंने ट्वीट में ये लिखा, ओ चमचे, तू जितनों की चाट चाट के काम लेता है, ज़्यादा मत उछल, मैं kangana ranaut हूँ, तेरे जैसों की चमची नहीं हूँ। साथ ही साथ उन्होंने एक और ट्वीट किया, दिलजीत दोसांझ के अलावा उन सभी शख्स को भी उन्होंने संबोधित करते हुए यह बात कही जो उन्हें बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। ट्वीट में उन्होंने लिखा कि सुनो गिद्धो, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी मत समझना, मैं सब देख रही हूँ किस किस तरह से तुम झूठ बोलकर मासूमों को भड़का रहे हो और उनको इस्तेमाल कर रहे हो। जब शाहीन बाग की तरह इन धरनों का रहस्य खुलेगा तो मैं एक शानदार स्पीच रखूंगी और तुम लोगों को मुंह काला करूंगी, बब्बर शेरनी हूं मैं। तो इस तरीके से उन्होंने एक खुलेआम अपना ट्वीट किया है उन सभी लोगों को जो इन्हें बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो kangana ranaut और दिलजीत के बीच में ये जो ट्विटर वार छिड़ रहा छिड़ा हुआ है दोस्तों, इसमें फ़िलहाल दिलजीत का पलड़ा भारी दिख रहा है, क्योंकि जिस तरीके से उनके तमाम फैंस इस तरह से दिलजीत का सपोर्ट कर रहे हैं और साथ ही साथ kangana ranaut को काफ़ी बुरे तरीके से ट्रोल भी किया जा रहा है, साथ ही साथ कई सारे मेम्स भी उनके ऊपर में बन रहे हैं और उसको वायरल किया जा रहा है। तो यही था दोस्तों दिलजीत सिंह और kangana ranaut के बीच में ट्विटर वार को लेकर अभी तक का स्टेटस, इसमें आगे जिस तरह का मोड़ आता है वह हम रखेंगे जरूर आपके सामने में। इन दोनों के बीच में ट्विटर वार बहुत ही ज़बरदस्त रोचक अंदाज में पहुंच चुका है और आरोप प्रत्यारोप एक दूसरे के ऊपर में काफ़ी गंभीर लग रहे हैं। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा आगे कि यह इसमें नया क्या मोड़ आता है। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिएगा दोस्तों, हम जरूर लाएंगे इसके ऊपर में नया अपडेट। तो उम्मीद करता हूं आज का यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, इससे मेरी अगली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगी सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ Prabhat Jagran पर। तो मिलते हैं अगले संस्करण में, तब तक के लिए नमस्कार।